कैसे सभी लोग तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं बाइडावर्सिटे इन गंजर्वेशन पंदरा मिनिट में हम पूरा का पूरा चप्टर रिवाइस करेंगे एक पॉइंट एंसी आटी का कवर करेंगे और मदा आज आएगा तो लेट स्टार्ट सेशन यह पूरा पीडिय सब्सक्राइब कितने हैं थ्री लैक नंबर स्पीश फिशेश ट्वेंट थाओजन नंबर स्पीश और किट्स ट्वेंटी थाओजन बाइडावर्सिटी तर्म इस पॉपॉलराइस बाइड किस का स्ट एको लोजिस्टा यह सोच्वालोजिस्टा उसका नाम कहता तो यह मेडिसन प्लांट है टू फॉल्स टू यह एक्टिव केमिकल कॉल्ड रेसर पाइन देश जैनेटिकली इफेंट इंडिया प्रिजेंट फिश्टी थाओजन और यहां पर अरेविन सी से मॉन्सून आता है इसलिए एकोस्टम लेवल इंडिया है इस ग्रेटर बाइविश्टी थेन नौर्वे नौर्वे देश कंट्री इस कैने डिन टोटल नमर अब प्लांट्स अनिमल स्पीशी डिसकर तिल नाउ और कितने मिलियन बंपंट फाइव डैश मेंड साउंट एस्टिमेंट ऑफ देश मिलियन ग्लोबल स्पीश ऐसिटी दिवर सिटी कौन भाई साब थे रोबर्त में कितने मिलियन सेवन मिलियन ग्लोबल सिट्वी डिसी डी मोर थन 10% 2 परसंट ऑचेज और रिचोडेव चेजेए ज एनिमेर अनिमल्स एनिमलस टांट कंप्राईज नो नो और देस परसंट नो मोर थन टुए तविश मे the world is more than the combined total of the species of fishes, amphibian, reptiles and mammals. नीट में आ चुका है क्वेस्टन, फंगाई, बॉर्ड इंपोर्टेंट है, बाइलोजिस्ट आ नौ शूर अबार हाउ मैनी प्रोक्राइटिक स्पीजिस, देर माइट बी, प्रूव फॉल्स, प्रूव, इंडियन स्पीजिस इंडिया के पास, 2.4 परसंट यह के वल्ड का, लेकिन स्पीजिस डियवरिसिटी हमारे पास कितनी है, 8.1 परसंट, इंडिया हां, 12 मेंगा डियवरिसिटी कंट्रीजिस ओफ दे वर्ल सही बात है क्या, true, true हाई है, according to me only dash percent or total species are recorded so far 22% species diversity increase as we move away from equator to the poles poles में कम होती equator में ज्यादा होती है Columbia has nearly dash species while New York has dash species and Greenland has only dash species of birds Columbia में 1400 New York में 1500 and Greenland में 56 species of birds है क्योंकि तुम्हें देख पारे होगे कि यह equator के पास है equator से दूर चल जाता है इंडियास more than dash species of birds 1200 dash rainforest in कौन से continent has the greatest biodiversity on earth Amazonian rainforest in South America dash species of plants fishes birds mammals amphibians and reptiles and of more than dash invertebrates are found in Amazon तो कितना होता है जी देखो चालेसर स्पीसिस तो प्लांट होते हैं 3000 species of fishes होते हैं 1300 होते हैं birds 427 होते हैं mammals 427 होते हैं amphibians 378 होते हैं हमारे reptiles और 1,25,000 होते हैं यह याद रहे तो अच्छी बात है नहीं रहे तो कोई बात नहीं कोशिच करो याद कर पाओ क्योंकि NCRD का data पूछा जा सकता है कभी भी इसके ट्रॉपिक्स में एक्स्टेंस नहीं हुआ था जब ट्रॉपिक्स में नहीं रहती है तो कोई दिक्कत नहीं आती अलग लोग लोग रह सकते हैं काभी सारे you know species and there is more solar energy in traffic यहाँ पर energy जाता महाँ पर ग्रो करने की चांसे जाता इन इन कौन सा में नौर्थ अमेरिका साथ अमेरिका जंगल साइंटिस्ट ने काम किया था पता होना चाहिए एंश्याटी के लाइन साउथ अमेरिकन जंगल में काम गया था हमारे एलेक्सेंडर वॉन हम वोल्ट इसन है ही वहुझाब किया था बिटर्ष फिलिस्फर थे क्या थे जर्मन और नाटरलिस्ट थे टिक और कि दीखा था कि स्पीशी इसे इस आड़ियां सब्नाव और उन्हों बाट एप्न और मोड ती ग्राफ between species richness and area for a wide variety of texture turns out to be कैसा होता है rectangular hyperbola value of z line in the range of dash to dash z की value कहां से कहां तक lies करता है 0.1-0.2 with change in region or taxonomic group under study the value of z also changes क्या यह बात सही है बिल्कुल कर लाता है यही बात है कि वह यह z की value same रहती है है जो की अचंबा है अपने आप में value of z on analyzing on continents become dash to dash continent जो हम analyze करते हैं इसकी value थोड़ी ही different हो जाती है भड़ जाती 0.6 से 1.2 हो जाती है areas with more species diversity so less year to year variation in biomass true increased diversity means higher productivity सही बात है क्या बिल्कुल सही बात है अबब two statements given given by the scientist कौन साइंटिस साब ते डेविड तेलमन डेवर पॉपेट है इस किन साब ने दी थी पॉल एलरिच इस पीचीज वर कंपेर्ड विट किस चीज औफ है रोप्लेंस सोबर पूचा जाता है यह से डिफरेंट डिफरेंट टेस्ट में डिवलेट्स डिवलेट्स से फ्लाइट से फ्लाइट सेफ्टी वस कंपेर्ड विट किस से प्रॉपर फंक्शनिंग ऑफ एको सिस्टम कि दा आयूसी एंड रेड लिस्ट डोकुमेंटेड एक्स्टिंशन ऑफ कितने स्पीचीज इन लास्ट यह सेवेटी फो डाटा यह यह रखना है यह बला डैस नमर वर्टिवेट्स डैस नमर वर्टिवेट्स डैस नमर प्लांट्स गॉट एक्स्टेंट पता होना चाहिए और टैस्टभी प्लांट्स प्लांट्स डैस्टिंशन हमारे पास साथ लोग है नेट में बहुत बाप उचह चाता है डोडो कोगा थायलासीन इस्टैलर सीक और और थ्री सब्स्पीशी से जिनका नाम और टाइकर जिनका नाम है हमारा बाली जावन और कैस्पियन दोडों क कंट्री क्या थी भौत बाग उच्छ जायगा याद रखो दोस्क्ट बिल्कुल मारोशियस कोगा की कंट्री क्या थी अफरेका एक्स्टेंशन जो की रश्या से हुआ था किसका हुआ था था थाइलाशीन एंफिपियां और मोर वनरेबल तो एक्सिंशन साही बात देगा यह बिल्कुल 10% of MFPM species are facing the threat of extension कितने परसंट है 32% बिल्कुल होता है नेम आल दे इवल क्वाट्रेट तो हमाएं पास चार है क्या क्या है वो पहला है वो फ्रेग्मेंटेशन दूसरा ओवर इस्पीशीज इन्वेजन और चौथा को एक्सिंशन थिक मोस्ट इंपॉर्टन को तो एक्सिंशन कौन है सौ बार पूछा जाएगा है विटाट लॉसें फ्रेग्मेंटेशन ये वाला डैस इस कॉल्ड लंग सॉप प्लैनेट अमेजॉन रेंफॉरेस्ट एक्साम्पल एक्स इस एक्सिंशन आप मोर देन कितने स्पीशीज और तो मोर देन तोनेट स्पीशीज ओप चिच्च्रिट फिश इन्वेज़ एक्सामपल क्या है कैरेट ग्रास जिसका हम पार्थेनियम भी बोलते हैं मेरा मजा कोई नियुद आएगा लांट आना और तीसरा आजाएगा वा इस पोजिंग तो इंडियनेस केट फिश कौन सी केट फिश पहले केट फिश का नाम बता हिए क्लाइस गैरी पाइनस क्या थी अफ्रिकन है वो रीजन्स वाई वी शुट कंजब बायोडिवरसिटी अग्रोप दिनू थी केडिकरीज नेम थेम तीन रीजन क्या क्या है नेर इस पीसिच प्लाइ सबस्ट कर् Speaker 2 किने टैनल मृडिवरसिटो फिरríде कर एंस वी थाथज Пए सुन थे बायोडिवरसिति थी यह शिचिटी तो इस एक्सितूिट is endemism species confined to dead region and not found anywhere else is called endemism total number of biodiversity hotspots in the world are 34 three of these hotspots present in our country are Western Ghats, TK, Indo-Burma and Himalayan all hotspots put together cover less than 10% of earth land area less than 2% number of biosphere reserves in India area कितने हैं जी 14 national park कितने हैं बताई ये 90 wildlife sanaturies 448 three areas मद्द्द्देश डेटा sacred groups पहला area है चंदा दूसरा बस्तर और तीसरा सर्गुजा सर्गुजा थी टू एरिया को मेगाल्या जो कि सेक्रेट भूस हैं खासी एक तुमस्वन होगा और एक जैनता हिल्स एरिया सेट गूरूफ और फाउंड इन एरिया सकॉन से चार एरिया जैन पूछा चुका है बता देता हूं जैनता हिल्स जो मैंने आपको बताया अभी मेगाल्या में होते हैं इसके बाद दूसरा मारा है अरावरी इल्स जो कि कहां पे राजिस्थान म मारास्त्रा एंदे सर्गुजा चंदा एंड बस्थर एरिया ऑफ मदबलेश चार एरिया आगया एक्स हितुकंदर विशनार पहला जूलोजिकल पार्क दूसरा बॉट्निकल गार्डन एंड वाइल्लाइफ सफारी पार्क दा अर्ट सम्मिट वस हेल्डन सिटी डैश इन य डैश रियो डी जैने रियो मेरे पेपर में पूछा गया था नाइंटीन में ध्यान रखना यह 1992 यह भी पूछा गया था व्ल्ट सम्मिट ऑन सस्टेंबल डेपलमेंट वस हेल्ड इन डैश एर इन डैश सिटी ऑफ डैश कंट्री यह 2002 इन जॉनसबर्ग इन साउथ अफरिक इन डैश नंबर ओफ कंट्री स्प्लेश देयर कमिटमेंट अचीव यह डैश सिग्निफिकेंट डेक्शन रेट ऑफ बायो डाइवर्सिटी वन नाइंटी कंट्री इतने बोला कि बाय यह 2010 वह बायो डाइवर्सिटी के रेट ऑफ डेक्शन को कम करेंगे अब इसके बाद ह क्या है इसमें Krustachians क्या है क्या है मोलस्कि है क्या है इन्σεक्視 और डी अदर आनिबल मतबार समंझ पहें होगी कितने जैदा पार्ट में केवाल इंसेक्स ले जाते हैं अब आता है वाई जो कि यह वर्टीब्रेट का चार्ट कि कितनी जाइवर सिटी है तो सबसे लाइक एक क्या है सबसे पहले मैमल से बी बर्ट सी रेप्टाइल्स डी एंफिबियांस और फिशिस तो तुम संच्पार होगी फिशिस क हम ब्राई वाइक जो बोलते हैं विक्या है फन एन अलाइस फन मतलब हमाना टेरिवाटा हो गया हुए क्या है अबध स्क्षिस्पर्म हो इसरी के साथ के are Hello आज की χोट देख लेते हैं weavia और को टॉ occupied शınलीं दे बन थर्टी सेवन हमारे डाइनोसार भी आ जाते हैं तो यह कोवेट की टाइम की बात चल रही है तो ठीक है बाइस भी लोगों मिलते हैं नेक्स सेशन में और ज्यादा मज़े के साथ थैंक यू